नमस्कार, किस्सा यूपी का देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। उत्तर प्रदेश के Bahraich जिले में कट्टरपंथियों का आतंक देखने को मिला, जिसके बाद हिंसा भड़क उठी। हिंसा के दो दिन बाद भी तनाव बना हुआ है। मूर्ति विसर्जन के दौरान पत्थरबाजी हुई, गोली चली और Ram Gopal Mishra की मौत हो गई। इसके बाद गुस्साए लोगों ने जमकर तोड़फोड़ की और आगजनी की। वहीं मामले में सीएम योगी के तगड़े एक्शन ने कट्टरपंथियों की हालत खराब कर दी है। खुद सीएम योगी पल पल की अपडेट ले रहे हैं और हिंसा के बीच अपने टॉप अधिकारियों को फील्ड में उतार दिया है। एसटीएफ चीफ अमिताभ यश को Bahraich जाकर हालात को कंट्रोल करना पड़ा। मामले में 26 से ज्यादा आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेजा गया है। एक तरफ सीएम योगी पीड़ित परिवार से मिलकर उनकी हिम्मत बढ़ा रहे हैं, तो दूसरी तरफ योगी एक्शन से कट्टरपंथी छटपटा रहे हैं। हिंसा के मुख्य आरोपी अब्दुल हामिद और उसके बेटे के बेहड़ा में छिपे होने की सूचना मिली है। ये आरोपी नेपाल भागने की फिराक में है, लेकिन एटीएस ने ऐसा जाल बिछाया है जिसमें बहुत जल्द फंसने वाले हैं। आज इसी पर चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो मौजूद है कैपिटल टीवी के executive editor Rajiv sir. Sir, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
क्या लग रहा है जिस तरीके से ये लोग छिप रहे हैं, भागने की कोशिश कर रहे हैं, भाग पाएंगे क्या? नेपाल भागने की कोशिश कर रहे हैं।
देखिए, कोशिश तो हमेशा इन लोगों की यही रहती है। ये गुरिल्ला वारफेयर वाली स्थिति इसकी आज भी, भी है। गुरिल्ला वारफेयर जिस तरीके से ये अरब में छिप छिप कर हमला करते थे, हिंदुस्तान पर आक्रमण करने के बाद भी मुस्लिम आक्रांताओं ने यही किया, छिप कर वार किया और एक दूसरे को लड़ाया और उसके बाद किसी राजा के ऊपर रात में हमला कर दिया, कहीं आगे गाय रख दिया और गाय पर चूंकि हिंदू राजा और हिंदू सेना हमला नहीं कर सकते तो उसका फायदा उठाया। इन लोगों ने हमेशा से ये चालाकियां की है और यहां भी यही कर रहा है। लेकिन ये जो योगी सरकार और फिर सीएम योगी अदित्यनाथ, ये पीड़ित परिवार से जाकर मिले, ये क्यों मिले? पीड़ित परिवार से सिर्फ उस परिवार के हौसला बढ़ाने की बात नहीं है, ये पूरे हिंदू समुदाय के हौसला बढ़ाने की बात है। अखिलेश यादव किससे मुलाकात करेंगे, किसकी बात करेंगे? ये तो उसी की बात करेंगे कि मस्जिद के सामने से गुजरने की जरूरत क्या थी, डीजे इतने तेज बजाने की जरूरत क्या थी, नारेबाजी करने की जरूरत क्या थी। अगर उस मोहल्ले से जा रहे हैं तो चुपचाप हाथ बंद करके, मुंह पर ताला लगाकर, माइक बंद करके जाओ और सीधे ऐसे गुजरो जैसे कि पिन ड्रॉप साइलेंस हो। वहां पर मूर्ति विसर्जन करने के लिए जा रहे हैं, गाजे बाजे के साथ हिंदू युवा उत्साहित हैं, आप उसके ऊपर रोक लगाने की कोशिश कर रहे हो, तो ऐसे में योगी को सामने आना पड़ेगा। और उसमें भी Bahraich जैसे जगह पर, Bahraich की स्थिति देखिए, वो एक डिस्ट्रिक्ट है और Bahraich जिले में हिंदू मुस्लिम का पॉपुलेशन क्या है? ये जो अल्पसंख्यक समुदाय अल्पसंख्यक समुदाय कहता है, अल्पसंख्यक समुदाय की परिभाषा संविधान में ही गड़बड़ तरीके से रखी गई है।
ये किस आधार पर तुम अल्पसंख्यक कहते हो? अल्पसंख्यक अगर पूरे हिंदुस्तान में है तो जहां बहुसंख्यक आबादी मुसलमानों की है उसकी तुलना की जाएगी पूरे हिंदुस्तान के अल्पसंख्यक समुदाय से। अगर कश्मीर में पूरा मुस्लिम बहुल क्षेत्र है, वहां हिंदुओं को भगाया गया, तो क्या कश्मीर के मुसलमान अल्पसंख्यक थे? क्या किसी मोहल्ले में अगर दस हजार परिवार है उसमें से आठ हजार मुसलमान है, तो वो ये सोचता है कि पूरे हिंदुस्तान में अल्पसंख्यक हैं तो हम अल्पसंख्यक बन के वहां रहेंगे? वो तो यही सोचता है कि यहां हम बहुसंख्यक हैं, यहां हम मजबूत हैं। ये तो गांव-गांव की स्थिति है, जहां पर गांव में अगर मुस्लिम बाहुल्य है गांव, तो वहां पर हिंदुओं को ज्यादा दबाया जाएगा। हिंदू बाहुल्य है तो वहां गंगा जमुनी संस्कृति की बात की जाएगी, भाईचारे की बात की जाएगी, hindu muslim भाई भाई की बात की जाएगी।
हम्म हम्म।
और फिर ये जाकर यही गंगा जमुनी सरस्वती, गंगा जमुनी संस्कृति के नाम पर मुसलमानों को संरक्षण देंगे और कुछ कंफ्यूज्ड हिंदू भी इनको संरक्षण देने के चक्कर में रहेंगे। लेकिन ये क्या करेंगे, ये उन मोहल्लों में पहले कब्जा करेंगे। एक पूरी कॉन्स्पिरेसी चल रही है पूरे हिंदुस्तान के अंदर, डेमोग्राफी चेंज करने की कॉन्स्पिरेसी है। दिल्ली की जैसे शहर में देखिए, अगर एक एक मोहल्ला में जाएंगे तो एक मोहल्ला का, अगर मंगोलपुरी एक मोहल्ला है, उसका एक ब्लॉक है और उस ब्लॉक में कभी चार पांच मुस्लिम हुआ करते थे। उन लोगों ने ऐसे गंध मचाया कि उसके बगल बगल वाले मकान बिकते गए और वो अपने दूर दराज के रिश्तेदारों को भी बुला बुलाकर वो मकान खरीदवाता रहा। फिर उसी ब्लॉक के अंदर एक मकान खरीदा गया, वो कहां से? अरब के पैसे से, पेट्रो डॉलर से। और वहां पर ये मौला मौलाना पहुंचा और कहा यहां एक मस्जिद होनी चाहिए। अभी एक फ्लैट खरीद लिया सौ गज का और उसको मस्जिद बना दिया और उस मस्जिद में माइक लगा दिया। अब फिर वहां अजान शुरू हो गया। अब उसके आसपास के हिंदू परेशान, और यहां ये मुसलमानों का मोहल्ला रहेगा, वहां एंट्री पॉइंट से ही आपको दिखाई क्या पड़ेगा, कबाब, चिकन लटके हुए साथ चारों तरफ से बिरयानी की दुकानें, कबाब की दुकानें। अब उस मोहल्ले में रहने वाले हिंदू जो सुबह सुबह भी अगर पूजा करने के लिए जाए, शाम में आरती करने के लिए जाए और उसको सामने में दिखेगा लटके हुए वो मीट शॉप, तो वो धीरे धीरे चिढ़ जाते हैं कि चलो मोहल्ला ही बदल लेते हैं।
हम्म।
ये हिंदुओं की स्थिति रही है हिंदुस्तान के अंदर और यही स्थिति बहराइच की है। बहराइच में छप्पन परसेंट मुसलमान है। पूरे डिस्ट्रिक्ट का पॉपुलेशन किसी को भी देखना है तो 2011 के सेंसस के अनुसार देख ले। अभी तो 2024 हो गया, अभी अगर सेंसस आएगा तो ये छप्पन परसेंट नहीं रहेंगे, ये पैंसठ परसेंट हो गया होगा, क्योंकि पॉपुलेशन कंट्रोल इनके बस में है नहीं। ये तो चाहते हैं, इसके तो लोग कहते हैं कि देखो भाई उत्तर प्रदेश में हम बढ़ रहे हैं, अब धीरे धीरे कब्जा कर लेंगे उत्तर प्रदेश पर, क्योंकि हमारी जनसंख्या बढ़ रही है और हम रोक टोक नहीं लगाते, सब अल्लाह की देन है, जितना ज्यादा बढ़ सके उतना इस डेमोक्रेसी में हमारे लिए फायदेमंद है। तो छप्पन परसेंट मुसलमान बहराइच के अंदर, ये चौंतीस पैंतीस लाख की जनसंख्या और उसमें से पंद्रह लाख से ज्यादा मुसलमान, तो ये पंद्रह लाख मुसलमानों को सबक सिखाने के लिए योगी का एक्शन जरूरी है। और उन्होंने ये संकेत दिया है कि ये Ram Gopal Mishra एक व्यक्ति नहीं है। उसको ये मत समझो कि एक युवा जो कि उस यात्रा में शामिल था जिसकी गोली लगने से मौत हो गई, ये समझने की भूल मत करो कि ये मारने वाला चाहे सलमान हो, उसका बाप हो या उसका पड़ोसी हो, ये मत समझो। ये मामला है Ram Gopal Mishra का नहीं, ये मामला उस हिंदू युवा का है जो प्रतिनिधित्व कर रहा था, यात्रा में जा रहा था, विसर्जन में जा रहा था, और ये पूरे हिंदू कम्युनिटी के ऊपर किया गया हमला है। तो वहां के 15 लाख मुसलमानों को ये सोचना पड़ेगा कि एक के गुनाहों की सजा दूसरे को क्यों न मिले। क्यों तुम चुप्पी साध लेते हो अपने ही? अगर Bahraich के मुसलमानों को लगता है ये तनाव नहीं होना चाहिए, तो क्या उन मोहल्लों में सामाजिक बहिष्कार वो करेगा जिस मोहल्ले से जाते हुए इस पर हमला हुआ, पत्थरबाजी हुई, एक युवा की मौत हो गई, गोली चली, उस मोहल्ले को आर्थिक बहिष्कार कर दे, सामाजिक बहिष्कार कर दे, वहां के सारे मौलाना मौलवी आए, कहें कि इस मोहल्ले ने गलत किया है, उसकी सजा हमें क्यों मिलनी चाहिए, तो हम इसको बहिष्कार करते हैं, हम इनके साथ ऐसी नीति अपनाएंगे, हम इनको सजा देंगे। लेकिन कुछ नहीं, चुप्पी, मौन साधना। ये मौन और चुप्पी जो है इन लोगों की एक स्ट्रेटजी है, हथियार है हिंदुस्तान के अंदर। ये मौन किस पर रहेगा? ये मौन रहेगा जब बांग्लादेश में हिंदुओं पर अत्याचार होगा, उस पर ये नहीं बोलेगा। ये मौन रहेगा जब पाकिस्तान से हिंदू भगाए जाएंगे, अफगानिस्तान में बामियान में बुद्ध की प्रतिमा तोड़ी जाएगी, जब सिखों पर हमला होगा, ये मौन रहेगा। क्योंकि ये पॉलिसी है इसकी, ये स्ट्रेटजी है, रणनीति है। ये ये इसलिए रणनीति बनाया कि वो जो हो रहा है उससे डर तो है। ये सारे मौलाना मौलवी जो बिल से निकलकर एक लिंचिंग लिंचिंग करते रहते हैं, एक मुस्लिम युवा की मौत हो जाती है तो, हत्या हो जाती है तो, चाहे वो चोर हो, डकैत हो, रेपिस्ट हो, कुछ भी हो, लेकिन सब बाहर आ जाएगा। और ऐसे ही इन लोगों को आना चाहिए बाहर। ऐसे मुद्दे पर क्यों रहता है? क्यों नहीं कोई भी मुस्लिम संगठन इस बात के लिए सड़कों पर आया कि नुपुर शर्मा के टिप्पणी के बाद उपजे विवाद में उनको सर तन से जुदा करने की धमकी क्यों दी गई? या फिर अगर कोई साधु, महात्मा, संत, भारतीय जनता पार्टी का नेता या दूसरे पार्टी का नेता कुछ टिप्पणी करता है तो उसको कानूनी तरीके से क्यों नहीं किया जाना चाहिए? क्यों नहीं पूरे राजस्थान के मुसलमान सड़कों पर आया और मौलाना मौलवी सामने आया, जबकि कन्हैया लाल को गला रेत कर हत्या कर दी गई? ये समझता है कि ये जो भय की नीति है वो बहुत जरूरी है। एक मरेगा तो उसके बाद हजारों हजार लोग ये सोचने पर मजबूर होगा कि हमने भी बोला तो हमारे साथ भी ऐसा कर दिया। पुलिस सबकी सुरक्षा नहीं कर सकती, पुलिस तो सुरक्षा बाद में करेगी, उसका जो एक्शन लेगी बाद में लेगी, कार्रवाई बाद में करेगी, पहले तो हमारी हत्या हो सकती है क्योंकि इस, इन लोगों के ऊपर भरोसा नहीं है। तो इसलिए बोलने से डरो, इसके खिलाफ बोलने से डरो, इसके खिलाफ कुछ करने से डरो। ये इनकी पॉलिसी है। ये सोचता है कि ये भय पैदा करने वाला जो एक वर्ग है उसको जिंदा रखो। जैसे कम्युनिस्ट पार्टी की बात है, CPI ML, communist party of India, मार्क्सवादी लेनिनवादी बिहार की एक पार्टी है, नक्सलवादी है ये, लेकिन ये चुनाव में आ गया। सीपीआईएमएल के कैंडिडेट खड़े होते हैं, इसका हथियारबंद दस्ता भी है, ये खत्म नहीं हुआ, लेकिन हम डेमोक्रेसी करेंगे। और माले जिसको कहते हैं बिहार के अंदर, वो माले का हथियारबंद दस्ता जो है वो इसके लिए वोट भी इकट्ठा करता है, डराता है, धमकाता है और ये चुप्पी साधे रहता है। ये नहीं कहता कि माले का वो जो दस्ता है उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है, उसको वो कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करेगा। उसी तरीके से ये है, इसका एक ऐसा जिहादी ग्रुप है, गुट है जो इसी काम के लिए बना है। ये घर घर में पैदा हो जाएगा, ये हर जगह पर पैदा हो सकता है, उस जगह से निकलेगा और इस्लाम की रक्षा के नाम पर किसी की हत्या कर देगा, किसी पर एसिड फेंक देगा, किसी को मार कर फेंक देगा और उसके बाद गोली चला देगा और उस पर ये सारे लोग चुप रहेंगे, कहेंगे भटके हुए युवा है। तो ये भटका हुआ युवा हिंदू में भी हो सकता है, बहराइच से यही आगे बढ़ रहा है। और योगी ने जिस तरीके से हौसला अफजाई की है और कहा है कि एक एक को इसकी गुनाह की सजा मिलेगी, ऐसी सजा मिलेगी सात पुश्त याद रहेगा तुम्हारा। ये तुम बहुसंख्यक हो इस जिला में और तुम अल्पसंख्यक हिंदुओं पर अत्याचार कर रहे हो। वहां पर हिंदू अगर 40% है तो अल्पसंख्यक है, उस जिले के लिए अल्पसंख्यक है, उन क्षेत्रों के लिए अल्पसंख्यक है जहां पूरा मुस्लिम आबादी बसा हुआ है। 70-70% तक मुसलमान एक एक तहसील में है उस जिले के अंदर, तो वहां पर तो हिंदू अल्पसंख्यक है। वहां पर इन लोगों को डराने की कोशिश कर रहे हो, तो तुमने एक आग लगा दी है। अब आग की लपटें कहां तक जाएगी ये तुम महसूस नहीं करोगे, ये हम तय करेंगे कि ये लपटें कहां कहां पहुंचती है। इसलिए ये बहराइच में जो हिंसा हुई है ये इन लोगों के लिए बड़ी मुश्किल पैदा करने वाली है और तभी ये कुछ लोग भागने के चक्कर में लगे हैं। आरोपी हैं, भाग जाएंगे, तुम भागोगे पड़ोसी बचेगा, पड़ोसी बचेगा उसका पड़ोसी बचेगा, या तो तुम सब लोग भाग जाओ यहां से, कोई दिक्कत नहीं है, ये नेपाल भाग जाए, पाकिस्तान भाग जाए, बांग्लादेश चले जाए, कोई समस्या नहीं है, एक एक करके भाग जाओ। लेकिन गुनाह करके नहीं भागने दिया जाएगा। गुनाह करके भागोगे तो तुम्हारा मनोबल बढ़ेगा और उसी मनोबल को तोड़ना है। इसलिए बहराइच हिंसा में योगी ने जो एक्शन प्लान बनाया है और जो पल पल की खबरें ले रहे, रिपोर्ट ले रहे हैं, अधिकारियों को बता रहे हैं कि तुम्हें क्या करना है, ये इन लोगों के लिए योगी का कहर है जिससे अब ये बच नहीं सकता है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी।
धन्यवाद।
तो बहराइच में सीधे सीधे योगी राज के लॉ एंड ऑर्डर को चैलेंज करने की दुस्साहस की गई है, जिसका खामियाजा तो भुगतना ही पड़ेगा। अब सीएम योगी के हंटर की मार ने इन कट्टरपंथियों की हालत खराब कर दी है। कहा जा रहा है कि पकड़े जाने पर पुलिस इनका ऐसे इलाज कर रही है जिसके बाद ये मौत की भीख मांगने पर मजबूर हो गए हैं। किस्सा यूपी का में आज के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे वीडियो पर कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी खबर कैसी लगी। धन्यवाद।